नमस्कार दोस्तों आपका वायोपीडिया पे स्वागत है आज हमें एक बहुत ही खूबसूरत एक्टरस के बारे में बात करने जा रहे हैं जिनका नाम एलेक्जेंडरा डडारियो है चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं अलेक्जेंडरा का जन्म मार्च 16 1986 को न्यू यू यॉक सिटी यू एसे में हुआ था इनके स्कूल का नाम ब्रियरली स्कूल और उनके कॉलिज का नाम मेरी माउंट मेनहेटन कॉलेज है इनके पेरिंट्स का नाम रिचर्ड सी डडारियो और क्रिस्टीना डडारियो है इनकी एक बेहन है कैथरीन डडारियो और एक भाई है मैथ्यू डडारियो यह अन्मेरिड है पर यह 2006 से 2009 तक जेसन विचिस के साथ रिलेशन में थी और 2009 से अभी तक यह लोगन लर्मन के साथ है अलेक्जेंटरा जब 16 साल की थी तो उनका सोप अपेरा आल माई चिल्डरन में डेब्यू हुआ था इनका पहला बड़ा रोल 2010 की फैंटेसी एडविंचर फिल्म दा लाइटनिंग थीफ में था 2014 में आई HBO सीरीज ट्रू डेटेक्टिव से यह फेमस होना शुरू ही और बाद में इन्होंने बे वाच फिल्म भी की जिसमें इन्होंने डुएन जॉनसन के साथ काम किया 100 सेक्सिएस्ट मोमन इन दा वर्ल्ड की लिस्ट में अलेक्जेंडरा भी आती है इनकी साला ना कमाई 4 मिलियन यूएस डॉलर से भी जादा है अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे साजुने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यो फो वाचिंग